नमस्कार दोस्तों, Global Academy के इस पैनल पर आपका स्वागत है। बीच में तीन चार दिन क्लास नहीं हो पाई थी और ये हिस्ट्री का प्रैक्टिस सेशन जो चल रहा है आज ये पांचवा रहेगा और वैदिक काल से दो रहेगी। सिंधु घाटी सभ्यता में तीन क्लास हो चुकी थी और आज ये वैदिक काल से दूसरी रहेगी। और जो पहला क्वेश्चन है, दूसरी क्लास है आज ये वैदिक काल से ये दूसरी क्लास रहेगी। पहला क्वेश्चन, उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे। ये मिसप्रिंट हो गया, मैंने बाद में लिखा है। तो उपनिषद काल के राजा अश्वपति ये शासक कहाँ के थे, ये पूछ रहा है। तो पहले तो इस क्वेश्चन के आंसर से पहले ये देख लो कि भाई और कौन-कौन राजा थे, वो कहाँ से थे। तो सबसे पहले बात करेंगे एक तो काशी के, तो काशी के थे अजात शत्रु, अजात शत्रु। दूसरा विदेह के थे जनक, और तीसरे केकय, केकय के थे अश्वपति, जो हमें अब पूछा गया है। और पांचाल के जो थे राजा, तो ये थे प्रवाहा जावाली, प्रवाहा जावली। तो ये बाकी के थे कि बाकी से कौन थे? भाई अब मैंने तो ये जो अश्वपति शासक है, ये कहाँ का शासक था? तो ये लिख दिए। अब इससे हट करके और कौन कहाँ कहाँ के थे? तो काशी के अजातशत्रु थे, विदेह के जनक थे, केकय के अश्वपति थे। तो केकय जो अश्वपति है वो कहाँ के थे, हमें ये बताना है। तो ये इसका आंसर होगा, ये केकय के थे। और पांचाल कहाँ के थे? पांचाल के कौन शासक थे? राजा तो ये प्रवाहा जावली थे, ठीक है जी। तो उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे तो ये केकय के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? यानी कि पहले कौन से थे, उसके बाद में जिनकी रचना बाद में हुई है। अब या तो वो संहिताओं को समझने के लिए बनाए गए हों या फिर वो किसी और तरीके से हों, तो सही क्रम बताना है कौन सा है। तो पहले वैदिक संहिता आई थी, फिर ब्राह्मण ग्रंथ आए थे, उसके बाद अरण्यक पुस्तक आई थी और उसके बाद में लास्ट में उपनिषद आए थे जो दर्शन पर आधारित होते हैं। तो जो सही क्रम रहेगा, वैदिक संहिताएँ, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद जो दर्शन पर आधारित हैं। तो कौन सा वैदिक साहित्य का सही क्रम है? तो वैदिक साहित्य का सही क्रम यही है, पहले वैदिक संहिताएँ, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद वाला जो ऑप्शन है ये ठीक है। तीसरा क्वेश्चन, आरंभिक वैदिक साहित्यों में सर्वाधिक वर्णित नदी है। तो नदी आपके सामने है, सिंधु, सतुद्री, सरस्वती या गंगा। गंगा, ठीक है भाई। तो पहले ये देख लो कि भाई कौन सी नदी का जिक्र कितनी बार हुआ है। तो सबसे पहले सबसे पहले बात करते हैं यमुना नदी की। तो यमुना नदी का उल्लेख जो ऋग्वेद में किया गया है वो तीन बार किया गया है। तीन बार जिक्र, तीन बार जिक्र किया गया है यमुना का। गंगा का किया गया है भाई साहब एक बार। और सबसे पवित्र नदी, सबसे पवित्र नदी बताई गई है सरस्वती, वैदिक काल की, ऋग्वेद में, किसी में भी। और सर्वाधिक बार वर्णित यानी कि सर्वाधिक बार नाम, सर्वाधिक बार नाम किसका आया है?
तो ये आया है सिंधु का, सिंधु। और सिंधु के एक नाम और बताया गया है ऋग्वैदिक काल में। तो सबसे पहले सरस्वती को तीन नामों से पुकारा जाता है ऋग्वैदिक काल में। एक तो इसको कहा गया है मातेतमा, मातेतमा, इसको बोला जाता है नदियों की माता। एक नदीतमा, नदीतमा, मातेतमा, नदीतमा या नदियों की माता, या फिर मातेतमा और नदीतमा। एक नाम और है, मेरे दिमाग पे से वो मिस हो रहा है इस टाइम पर, तो एक नाम और अगर आ जाएगा तो फिर अभी लिखा दूंगा उसको, अगले क्वेश्चन पर जब आया जाएगा। तो मातेतमा, नदीतमा और एक नाम और है जो सरस्वती के लिए यूज किया गया। मातेतमा का मतलब है कि नदियों की माता, नदी नदीतमा का मतलब है कि नदियों की माँ। एक नाम और है, मेरे याद नहीं है वो। और सर्वाधिक बार नाम सिंधु का लिया गया है, वर्णित नदी। और सिंधु को इसके ज्यादा बार आने के ऊपर इसको बोला गया है हिरण्याई, हिरण्याई, हिरण्याई। और सिंधु के बारे में बताया गया है कि ये अरब सागर में गिरती है। तो वैदिक साहित्य में, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी, सर्वाधिक बार उल्लेख किसका है? तो सर्वाधिक बार है सिंधु नदी। और बाकी के बारे में जो डिस्कशन है कि भाई यमुना कितनी बार है, गंगा का उल्लेख कितनी बार है, सबसे पवित्र कौन सी है और सर्वाधिक बार किसका नाम लिया गया और कौन सा नाम है उसका। अगला क्वेश्चन, और आरंभिक काल में जो नदियां थीं और आधुनिक नाम उनके क्या हैं, उनके बारे में भी जिक्र किया जाएगा। देखो, एक पिछली वाली क्लास में जो वैदिक साहित्य से थी तो उसमें मेरे से दो गलती हो गई थी, गलती तो एक ही थी, तो मैंने उसका नाम वो अपोजिट बता दिया था। अब मैंने जो बाद में जब क्लास बताया किसी ने, तो वो एक बार जो देख लेना। तो पहला तो एक तो बताया था मैंने ब्राह्मण ग्रंथों को लेकर के, यानी कि ब्राह्मण ग्रंथों के जो ज्ञाता थे, पुरोहित या पंडित, तो ऋग्वेद वाला जो था ये गलत नहीं हुआ था, गलत जो हुआ था उसको मैं बताऊंगा। ऋग्वेद की जो पुरोहित, ज्ञाता या पंडित होते थे उनको होत्र बोला जाता था, होत्र, होत्र या फिर होता। दूसरा यजुर्वेद, तो यजुर्वेद के और एक तीसरा था सामवेद और अथर्ववेद। तो अथर्ववेद का जो ज्ञानी ब्रह्मा पंडित हुआ करता था वो ब्रह्मा था। देखो ये तो मैंने उस टाइम पर ठीक लिखवा दिए थे, लेकिन ये मेरे से अपोजिट हो गए थे, वो कैसे भी तुम मान सकते हो। तो यजुर्वेद जो सामवेद के थे वो उद्गाता थे, उद्गाता, और यजुर्वेद के जो थे वो अध्वर्यु थे, तो ये दोनों मेरे से उल्टे लिख गए थे। यजुर्वेद पे मैंने ये लिखा दिया था, सामवेद पे ये लिखा दिया था, लेकिन इनका सही यही है कि इसके ये ग्रंथ हैं और ये इनके ब्रह्मा, सॉरी ब्रह्मा नहीं, ज्ञाता पंडित जो होते थे उस टाइम पर ये थे इनके, ये इनके नाम है और ये इनके ग्रंथ हैं। तो ये था, ये पिछली वाली क्लास में मेरे से उल्टा बोल गया था, उसके लिए। अब इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं कि क्या है ये। वैदिक नदी असिक्नी की पहचान, अस्कनी की पहचान निम्नांकित नदियों में से किस एक के साथ की जाती है? ठीक है, ये पुराना नाम है और आधुनिक नाम बताना है, क्या है आधुनिक नाम। तो एक काम करते हैं भाई, इसका क्यों सबका ही बता देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं, एक साइड में तो लिख लीजिए पुराना नाम और एक साइड में मॉडर्न नेम, आधुनिक नाम। सबसे पहले बात करेंगे सिंध, पुराना नाम, और अब इसको बोला जाता है सिंधु। दूसरी एक थी विपाशा, विपाशा, इसका नाम आज है व्यास। तीसरी वितास्ता, इसको बोला जाता है झेलम। एक नदी का नाम था पुरुषनी, पुरुषनी, इसको बोला जाता है रावी। एक नदी है सदानीरा, इसको बोला जाता है गंडक। अब एक नदी है कुभा, जिसको बोला जाता है काबुल। और ये जो है कुभा वाली, ये इंपोर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये अफगानिस्तान में थी, यानी कि इनका संबंध अफगानिस्तान से मिलता है, कुभा। इसके बाद में अस्कनी, इसको बोलते हैं अब चिनाब, चिनाब। उससे आगे है तुम्हारी अब एक है कुरमू, कुरमू, इसका जो अब नाम है कुर्रम, और ये खास इसलिए है, ये अफगानिस्तान की नदी है। ये खास इसलिए ये अफगानिस्तान की नदी है और कुभा खास इसलिए कि अफगानिस्तान की नदी है। इससे आगे एक नदी है स्वास्तु, स्वास्तु, और इसका जो मॉडर्न नेम है वो है स्वातु, स्वातु। और ये खास इसलिए क्योंकि इसका अफगानिस्तान से जिक्र मिलता है। एक है तुम्हारी गोमल या गोमत, इसको बोलते हैं गोमती, इसका संबंध भी अफगानिस्तान से पाया गया है। <coughs> तो ये एक साइड में पुराना नाम क्या था नदी का, और अब वो बदल करके क्या कर दिया गया, ये वैदिक साहित्य से रिलेटेड है। सिंध, सिंधु, विपाशा, व्यास, वितास्ता, झेलम, पुरुषनी, रावी। और पुरुषनी नदी जो थी इसी के किनारे दशारग युद्ध, <clears throat> जो दस राजाओं वाला युद्ध लड़ा गया था, तो वो पुरुषनी रावी नदी के किनारे लड़ा गया था। सदानीरा अब गंडक है, कुभा काबुल अफगानिस्तान से संबंध, अस्कनी चनाब, कुरमू कुर्रम अफगानिस्तान से, स्वास्तु स्वातु अफगानिस्तान से, गोमल गोमती इसका अफगानिस्तान से जिक्र है। तो वैदिक वैदिक नदी अस्कनी की पूछा गया कि भाई अस्कनी की पहचान निम्नांकित में से अब मॉडर्न रूप में किससे की जाती है? तो अस्कनी में कौन सा है, अस्कनी कहाँ गया, ये रहा, यानी कि ये चनाब का नाम है। अब ये इसका नाम क्या है, चनाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों का संबंध सूचक दिखाया गया है? तो अफगानिस्तान के साथ अभी मैं चार नदी बता चुका हूं अफगानिस्तान के साथ। पहली स्वास्तु, और अब इसका नाम कर दिया स्वातु। कुभा, अब इसका नाम कर दिया काबुल। एक है कुरमू, इसका नाम कर दिया अब कुर्रम। और एक है तुम्हारी गोमत, गोमती। तो वेद ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के आर्यों के साथ दिखाया गया है? तो ये अस्कनी, पुरुषनी, कुभा या कुरमू। तो कुभा या कुरमू इसका संबंध दिखाया गया है अफगानिस्तान के साथ। अगला क्वेश्चन, वैदिक नदी कुभा का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? अब कुभा पूछा गया है, कुभा कहाँ है? अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में। नेक्स्ट, ये मैचिंग क्वेश्चन है। सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए और सूची सूचियों के नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चयन कीजिए। तो एक साइड में नदी का ये है पुराना नाम और ये इसका आधुनिक नाम है। तो कुभा, कुभा क्या नाम है? काबुल, यानी कि ए का सेकंड। और ए का सेकंड कहाँ है? तो कुबा है काबुल, ए का आना चाहिए सेकंड। तो ए का सेकंड कहाँ है? यहाँ। ठीक है, आगे देखते हैं। पुरुषनी रावी दशारक युद्ध, बी का थर्ड, बी का थर्ड, सदानीरा गंडक, सी का फर्स्ट, सी का फर्स्ट, सतुद्री सतलज और ये फोर्थ। तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। पुराना नाम और आधुनिक नाम क्या है? महाभारत काल में नदी का नाम था, महाभारत काल में नदी का नाम था कावेरी, ताप्ती, गंगा या महानंदा। देखो ये क्वेश्चन मिसप्रिंट हो गया है, बाकी इसका उत्तर कुछ भी नहीं है इसमें से। तो महाभारत काल में जो नदी का नाम था वो था चित्रोत्पला, इसका नाम था नदी का चित्रोत्पला, चित्रोत्पला नदी। तो चित महाभारत काल में महानदी, महाभारत काल में ये महानदी है, महाभारत काल में नदी का नाम था तो चित्रोत्पला, ये नदी नहीं है, ये महानदी है। ठीक है जी। तो कृष्णा, तो कावेरी, ताप्ती, ये कोई ऑप्शन नहीं है, सब गलत हैं। ये ये चित्रोत्पला था इसका नाम। ठीक है जी, आगे निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा उत्तर वैदिक काल में प्रचलित हुई थी? पोस्ट वैदिक पीरियड जिसको बोला जाता है, उत्तर वैदिक काल, पोस्ट वैदिक पीरियड। तो धर्म और अर्थ, धर्म अर्थ काम मोक्ष, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, या फिर ब्रह्मचर्य गृह गृहस्थाश्रम वानप्रस्थ और संन्यास, या फिर इंद्र सूर्य रुद्र और मरुत। देखो उत्तर वैदिक काल में पोस्ट वैदिक पीरियड में जो प्रचलित हुए थे, तो एक तो हुए थे तुम्हारे वर्ण, इनको बोलते हैं वर्ण। और वर्ण का संबंध मैंने बताया था कहीं कहीं तो ये रंग से बताया गया है और कहीं कहीं ये बताया गया है व्यापार से संबंधित।
धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। एक मिनट, ये सॉरी वर्ण नहीं है, इनको बोलते हैं पुरुषार्थ। पुरुषार्थ। तो ये उत्तर वैदिक काल में, पोस्ट वैदिक पीरियड में उत्पन्न हुए थे, प्रचलित हुए थे। और तुम्हारे संन्यास, इनको बोलते हैं आश्रम। चार आश्रम, 25 25 के डिफरेंस में ये थे, 0 से 25, 25 से 50, 50 से 75 और 75 से 100, 100 तक दिखाया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए और सी इसके ठीक है, ए एंड सी। तो पोस्ट वैदिक पीरियड में, उत्तर वैदिक काल में कौन सी प्रचलित थी? तो ये उत्तर वैदिक काल में आई थी दोनों की दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो इस क्वेश्चन को आप छोड़ सकते हैं, इसको मत करिए, इसको मत करिए, ये एक्चुअली में थोड़ा डीप चला जाता है क्वेश्चन, तो इसे करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर भी अगर आप चाहें कि भाई इसका कौन सा है तो मैं बता देता हूँ, हालाँकि आप छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। धर्म और ऋतु, ये ऋतु नहीं है, ये ऋत है, ऋत, ऋत। धर्म तथा ऋत भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यताओं के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए कथन क्या बोल रहे हैं कि धर्म व्यक्ति के दायित्व एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना करता है। व्यक्ति धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के व्यक्तिगत धर्म कर्तव्यों की करता है। दूसरा, ऋत मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि तथा उसके अंतर्निहित करे, अंतर्निहित, हम्म, क्या कर रखा है, बिल्कुल टाइपिंग, इसको हटाओ, अंतर्निहित तत्वों के क्रियाकलापों को संचलित करता है। और क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि उपरोक्त में से कौन सा कथन ठीक है। देखो ये जो क्वेश्चन है ये वैदिक साहित्य में से बहुत डीप में चला जाता है, लेकिन फिर भी इसका बता देता हूँ ये दोनों ही कथन ठीक है, ये दोनों ही कथन ठीक है, बाकी आप छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ए और बी या एक और दो दोनों की दोनों ठीक है, छोड़ सकते हैं आप इसको। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋतु, ऋतु नहीं है ये ऋत है, ऋत।
तो रित का अर्थ क्या है? रित का अर्थ क्या है? तो रित का मतलब है ये रित, ये प्रकृति से रिलेटेड था, ये प्राकृतिक नियम हुआ करता था वैदिक काल में, तो ये प्राकृतिक नियम था रित। नेक्स्ट, दो छोड़ सकते हो, और इस ये, ये वाला और ये वाला, बाकी आपको मन करे तो कर भी सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये छोड़ नहीं, ये आपने छोड़, ये छोड़ नहीं सकते आप। निम्नलिखित वैदिक देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना गया है? निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता है? अग्नि, बृहस्पति, धौस या इंद्र? देखिए बहुत से बच्चे इस पर इंद्र टिक कर रहे होंगे, तो बता दूँ तो इस इंद्र इसका ठीक नहीं है आंसर। तो जो पुरोहित माना गया है वो बृहस्पति को माना गया है वैदिक काल में, और इंद्र की चर्चा 250 बार की गई है, 250 बार, और इससे कम की गई है अग्नि की चर्चा, अग्नि की की गई है 200 बार, 200 बार। और इंद्र को वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में एक तो पुराभिद बताया गया है, पुराभिद, इसको बोलते हैं किला को भेदने वाला, किला को भेदने वाला। और ऋतुओं, सॉरी, वर्षा का राजा, वर्षा का राजा, सबसे ज्यादा मंत्र 250 बार। और क्या बोला गया इसको? और बोला गया है इसको वृतहंता, यानी कि राक्षसों का वध करने वाला, सॉरी ये सुरहंता है। ओहो भाई कहाँ डूब मरे हम, सुरहंता। तो पूरा भेद बताया गया है, किलों को भेदने वाला, वर्षा का राजा बताया गया है, सबसे ज्यादा बार 250 बार इसकी बार की गई है, और सुरहंता राक्षसों का वध करने वाला इंद्र के बारे में कहा गया है, और सबसे महत्वपूर्ण भगवान माना गया है इंद्र को, 250 बार इसकी चर्चा है, और अग्नि की 200 बार। लेकिन हट करके इस क्वेश्चन में क्या है कि वैदिक देवताओं में किसे उनका पुरोहित माना जाता है, तो ये बृहस्पति को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मावादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों को, वेद वेद मंत्रों की रचना की थी? तो गार्गी, लीलावती, सावित्री या लोपा मुद्रा। पहले बता देते हैं कि भाई कौन कौन और थी। तो सबसे पहले एक तो थी तुम्हारी लोपा मुद्रा और ये अगस्त ऋषि की पत्नी थी, अगस्त ऋषि की पत्नी। तो एक तो थी ये, दूसरी दूसरी थी तुम्हारी घोषा, घोषा, घोषा। एक थी तुम्हारी अश्ववारा, अश्ववारा। तो लोपा मुद्रा थी, घोषा, अश्ववारा। तो निम्नलिखित में से कौन सी एक ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? तो ये थी, और मुझे याद नहीं है शायद एक से दो और हैं वो जिनका नाम और है। तो ये करीबन करीब चार से पांच ब्रह्मवादिनी थी कि जिनके कुछ वैदिक काल में मंत्रों की रचना की थी। तो लोपामुद्रा, घोषा, अश्वारा, तो लोपामुद्रा इसका आंसर हो जाएगा। ये अगस्त्य ऋषि की पत्नी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्वैदिक काल में, भाई वाह, ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था, किंतु परवर्ती काल में उसका प्रयोग इस अर्थ में होता था। परवर्ती का मतलब है पिछले वाले में। तो क्या है, पहले तो निष्क के बारे में समझ लेना है भाई, निष्क है क्या चीज। तो निष्क जो था ये आभूषण था सोने का, आभूषण सोने का, और सोने का आभूषण था, क्या नाम था इसका? तो ये गले का हार था, गले का हार वैदिक काल में इसको बोला जाता था निष्क। तो निष्क का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था, किंतु इससे पहले काल में ये किस रूप में प्रयोग होता था? तो इससे परवर्ती काल में निष्क जो था ये सिक्के के रूप में प्रयोग होता था, सिक्का, सिक्के के, सिक्के के रूप में।
ठीक है जी। तो ऋग्वैदिक काल ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था, किंतु परवर्ती काल में इसका प्रयोग सिक्का के लिए होता था। अगला भैया, ऋग्वैदिक काल में निष्क किस अंग का आभूषण था? तो निष्क जाता है सोने का हार था गले का। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोग जकोई महत्वपूर्ण है क्योंकि, देखो बोग जकोई तो था, ये एक अभिलेख आप मान सकते हो, ये एक अभिलेख था जो कि चौदह सौ चौदहवीं ईसा पूर्व में जो पाया गया था, और यहाँ से या इससे जो आर्य थे उनका पता चलता है कि वो ईरान से होकर के भारत आए थे। तो चौदहवीं शताब्दी में ये चौदहवीं शताब्दी का था और इससे आर्यों के बारे में पता लगता है कि वो ईरान से होकर के भारत आए थे। तो बोग जगोई था, ये मध्य एशिया माइनर में पाया गया था। तो मध्य एशिया माइनर में पाए जाने वाला चौदहवीं शताब्दी में एक अभिलेख था जो कि आर्यों के बारे में वर्णन करता है कि वो ईरान से होकर के भारत में आए थे। तो ऑप्शन पढ़ने की कोशिश कीजिए। यह मध्य एशिया एवं तिब्बत के मध्य एक महत्वपूर्ण केंद्र था। बी, यहाँ से प्राप्त अभिलेखों में देवताओं का नामोल्लेख है। यह वेद वेद के मूल ग्रंथ की रचना हुई है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखो ये यहाँ से प्राप्त अभिलेखों में देवताओं का नामोल्लेख है। चार देवता बताए गए हैं जो थे विष्णु, एक मित्र, विष्णु, मित्र और दो देवता और है जो चार देवता थे। तो चार देवताओं का उल्लेख उल्लेख। तो ये मध्य एशिया माइनर में पाया गया था, मध्य एशिया माइनर में पाए जाने वाला चौदहवीं शताब्दी में। और ये जो था वो आर्यों के बारे में बताता है। तो उनके देवता और जो आर्य थे वो एशिया से या ईरान से होकर के भारत आए थे। बोग जकोई चौदहवीं सदी में, और चार देवताओं का उल्लेख है, विष्णु, मित्र और दो और हैं, बताएँगे आगे। निम्नलिखित अभिलेखों में कौन सा ईरानी से, ईरान से, ईरानी नहीं, ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? तो निश्चित रूप से आपको पता होगा, अभी मैं बता चुका हूं, बोग जकोई, बोग जकोई।
नेक्स्ट, तो ईरान से भारत आने में आर्यों का कौन बताता है? ये बोग जकोई, मध्य एशिया माइनर में पाए जाने वाला, मध्य एशिया माइनर बोलते हैं जिसको, में पाया जाने वाला अभिलेख, अभिलेख बोग जकोई चौदहवीं सदी में, शताब्दी में, चौदहवीं बीसी में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन प्राप्त हुआ है। तो या तो आर्यों का रास्ता का वर्णन करता है कि भाई ईरान से होकर के आए थे, या फिर उसमें चार देवताओं का उल्लेख है जिसमें विष्णु, मित्र और दो देवता और हैं, तो ये बोग जकोई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है? इसका मतलब ये है कि कौन सा विद्वान है जिसने बताया था कि आर्य जो हैं वो आदि देश से आए थे। तो ये किसने बताया है? शंकराचार्यों ने, एनी बेसेंट ने, विवेकानंद ने या बाल गंगाधर तिलक ने, बीजी तिलक ने। तो सबसे पहले आप लिखिए पहला, भाई आर्यों के बारे में कह रहे थे कि कुछ विद्वान की मुल्तान से आए थे, मुल्तान, तो मुल्तान से आए थे आर्य, ये बताता है डी एस त्रिवेदी, त्रिवेदी। दूसरा, कुछ कह रहे थे कि भाई ये जो है मध्य एशिया से आए थे, मध्य एशिया से, तो ये मध्य एशिया से आए थे, ये विद्वान था मैक्स मूलर बोल रहा था इस बात को, मैक्स मूलर, मैक्स मूलर। तीसरा, कुछ कह रहे थे कि भाई ये तिब्बत से आए थे, तिब्बत से, तो तिब्बत से आए थे ये बोल रहे थे स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती। चौथा, कुछ बोल रहे थे कि भाई ये आए थे तुम्हारे दो आब से, दो आब ये बोला गया था गंगा और यमुना का, गंगा व यमुना का। तो ये कह रहे थे पंडित गंगानाथ झा, गंगाधर झा। और पांचवा, ये आए थे तुम्हारे आधी देश से, ये बात बोल रहे थे बीजी तिलक, बाल गंगाधर तिलक। हालाँकि बाल गंगाधर तिलक का ये जो मत था ये इतिहासकारों में मान्य नहीं है, लेकिन फिर भी बोल दिया जाता है कि भाई किसने कहा था। तो ये जो हैं कि भाई इन्होंने बताया था कि भाई जो आर्य कहाँ से आए थे और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जब मैं बता रहा था कि उत्पत्ति हुई थी, किसी ने कुछ कहा था, किसी ने कुछ कहा था, भाई कोई आर्य बोल रहा था उनको, हैं, कोई सुमेरियन बोल रहा था, कोई जो है उनको द्रविड़ बोल रहा था, कोई दास दस्यु बोल रहा था। तो ऐसे ही ये आर्यों के बारे में भाई मुल्तान से आए थे, ये डी एस त्रिवेदी बोल रहे थे, मध्य एशिया से आए थे, ये मैक्स मुलर बोल रहे थे इस बात को, तिब्बत से आए थे ये स्वामी दयानंद सरस्वती बोल रहे हैं इस बात को, और ये दोआब से आए थे, शायद इसको मेरे हिसाब से प्रदेशी का बोलते हैं दोआब को, तो ये पंडित गंगाधर झा बोल रहे थे, और आदि देश से ये बीजी तिलक बोल रहे थे, लेकिन ये मत इनका विद्वानों में जो है सर्वमान्य नहीं है, तो बाल गंगाधर तिलक बोल रहे थे इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत में निशा का जाने जाते हैं, ये निशा का या और निष्क एक ही बात है, तो निष्क या निशा का, तो क्या था ये निष्क या निशा का जो था ये सोने का आभूषण था, गले का हार था ये सोने का, तो निष्क या निशा का तो ये स्वर्ण आभूषण था और हार था ये गले का। किस ग्रंथ में पुरुष मेघ का उल्लेख हुआ है वह है। देखो इस क्वेश्चन को आप छोड़ सकते हैं, ये इसके जो ऑप्शन मिसप्रिंट कर दिए ये गलत है, तो किसी में नहीं है, जो है ये क्वेश्चन ही गलत है, जो बुक में से जहाँ से टाइपिंग कराई है तो उसमें इसका कुछ आंसर नहीं लिखा रखा है, तो इसको आप छोड़ सकते हैं। हालाँकि इसमें जो तुम्हारे यजुर्वेद के जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, यजुर्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ, एक तो था तुम्हारा शतपथ और एक कौशिकी, कौत्सकी। तो इन दोनों में ही इनका वर्णन दिखा रखा है और ये जो दोनों की दोनों हैं, ये कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद के जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, तो दोनों की दोनों इसमें मिल जाते हैं, तो फिर ऑप्शन कोई सा ठीक नहीं हो सकता इनमें, बाकी ये तीनों ही मिल जाते हैं। तो क्वेश्चन ये मिसप्रिंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैं बता चुका हूं सब पहले ही कई कई बार। शतपथ ब्राह्मण में उल्लेखित राजा विधेय माधव से संबंधित ऋषि थे। तो ये जो इसका जो स्टोरी बताई जाती है, ये शायद महाभारत में भी इसका जिक्र है, तो इसका मैं आंसर बता देता हूं। ये क्वेश्चन भी UP lower sub subordinate pre 2015 question है। शतपथ ब्राह्मण में उल्लेखित राजा विधेय माधव, जिसके बारे में बताया गया था कि इनके मुंह से जो अग्नि निकली थी वो सदानीरा गंडक नदी को पार नहीं कर पाई थी। इसने आर्यों के प्रवासन के बारे में बताया कि भाई जो आर्यों का प्रवर्सन हुआ है जो पूर्व की ओर, उसके बारे में इन्होंने बताया कि भाई वो सदानीरा या गंडक नदी को पार नहीं कर पाए थे। तो ब्राह्मण ग्रंथ में उल्लेखित राजा विधेय माधव से संबंधित ऋषि जो थे ये गौतम ऋषि राहुगढ़ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किन को आर्य संस्कृति का धुर समझा गया है? धुर मतलब हब, प्रमुख केंद्र जो थे वैदिक साहित्य में उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में ही लोहे का ज्ञात हुआ था, ये ज्ञान हुआ था। तो जो संस्कृति के धुर थे ये तुम्हारे कुरु और पांचाल थे। उत्तर वैदिक काल में जो हब माने गए थे, जो उत्तर वैदिक काल में नगरीकरण की जो प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी थी, नगरीकरण हो चुका था, उत्तर वैदिक काल में लोहे का ज्ञान हुआ था या लोहा की प्राप्ति हुई थी, जो लोहा की प्राप्ति हुई थी तो उसी से नगरीकरण प्रारंभ हो गया था। तो दो नगर जो फेमस थे, जो हब माने गए थे, वो कुरु और पांचाल थे उत्तर वैदिक काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ है। तो मैं कई बार बता चुका हूं, पहली वाली क्लास में बताऊं, ऋग्वेद गोत्र का मतलब है तुम्हारा गोत्र जो होता है वो सर्वकुल को बताता है, ये ऋग्वेद में है। और ऋग्वेद के बारे में जो मंडल थे, मंडल के बारे में मैं कई बार बता चुका हूं, दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त और दस हजार पांच सौ बावन ऋचाएं।
जिसमें मंडलों में दूसरा और सातवां सबसे पुराना सबसे पुराना है, दूसरा और सातवां। तीसरे वाले में गायत्री मंत्र का उल्लेख है, जिसकी रचना विश्वामित्र ने की थी। और नौवा मंडल सोम भगवान को समर्पित है, जिसमें 114 सूक्त का वर्णन मिलता है। और दसवां मंडल, जिसमें वर्ण का उल्लेख है। वर्ण क्या था? या तो कोई रंग के बारे में बताया गया था, या फिर एक व्यवसाय था, जिसमें क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, क्षत्रिय, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के बारे में बताया गया है। तो शूद्र का सर्वप्रथम उल्लेख जो माना जाता है वो ऋग्वेद के दसवें मंडल में माना जाता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। तो गोत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था और गोत्र शब्द जो इंगित करता है वो पूरे के पूरे कुटुंब या कुल को करता है कि भाई क्या कुल रहा है उनका। तो गोत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था, ये ऋग्वेद में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुख क्या था? कि आर्यों से जो पहले थे वो क्या थे, उनका क्या था? तो इससे पहले जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो विकसित हुई थी, प्रचलित हुई थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता का धर्म क्या था? तो क्या था भाई, क्या मान सकते हैं आप? भक्ति? तो भक्ति तो उनकी नहीं थी, भक्ति के ऐसे कोई उल्लेख भी नहीं मिले उनके। हालाँकि जो कुछ पशुपति शिव के बारे में जो मोहनजोदड़ो से एक मोहर मिली थी, उस मोहर पर जो योगी जैसा व्यक्ति बैठा था, जिसके दोनों तरफ कुछ पशु बताए गए हैं, आगे हिरण बताई गई है, उसको एक जो थे विद्वान उसने रुद्र से बताया है, लेकिन निश्चित रूप से भक्ति का कोई उल्लेख वहाँ पर नहीं था। मूर्ति पूजा तो वहाँ पर नहीं थी, और जब मूर्ति पूजा नहीं थी तो यज्ञ वाला कैंसिल हो जाएगा। प्रकृति पूजा और भक्ति, भक्ति तो नहीं थी वहाँ पर, तो प्रकृति पूजा और यज्ञ, यज्ञ किए गए थे। यज्ञ के बहुत सारे उल्लेख जो है मैंने जब क्वेश्चन कराए थे तो बताए थे कि कहाँ कहाँ यज्ञ के प्रमाण मिले हैं और प्रकृति पूजा उनके द्वारा की जाती थी। तो पूर्व वैदिक आर्यों का प्रमुख धर्म जो था प्रकृति पूजा और यज्ञ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये 25 क्वेश्चन थे। तो बताना कमेंट करके क्लास कैसी रही आपकी, क्या स्कोर रहा और भाई हमारी तरफ से और क्या एफर्ट करने चाहिए। जो चैनल सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। टोटल की टोटल क्लास यहाँ पर आपको मिलती है, मैथ भी मिलती है, जीके भी मिलती है, रीजनिंग भी अब यहाँ से आगे आपको मिलेगी। और वीडियो को शेयर जरूर करें। धन्यवाद।